कि सर्दी की आधी रात अभी कल की बात है निकली मेरी बारात अभी कल की बात है और साली से चेल चाल हुईती खुशी खुशी बीवी ने मारी लात अभी कल की बात है हाजिई मेरी मुराद है जनाब अब्दुस्सिलाम कोकर साभ से उनसे गुजारिश करता हूं कि तश्रिफ रायर अपना मजाईया कलाम पेश करें कि जूटों ने जूटों से कहा है सच बोलो, सरकारी एलान हुआ है सच बोलो, घर के अंदर जूटों की एक मंडी है, दर्वाजे पर बोर्ड लगा है, सच बोलो, महतरम अब्दुस्सलाम को करूँ. असलामों अलेकुमा, बिला किसी तमहीद के अपनी बात शुरू करूँ, उर्दु जगत के तमाम राकीन को मुबारक बात देते हुए, चार मिस्रे सबात करें, जी, अर्श करता हूँ कि कोई मंतर चल न पाया, कोई मंतर, कोई मंतर चल न पाया, और न चल से गया, काग जेसे ही खुला तो जिन बोतल से गया, कोई मंतर चल न पाया, और न चल से गया, वो काग जेसे ही खुला तो जिन बोतल से गया, वो डॉक्टर भी ठीक न कर पाये उस बीमार को, इश्क वाला रोग था, जो सिर्फ चपल से गया, समात कर ले के फिक्र की रफ्तार को उसने यू धीमा कर दिया फिक्र की रफ्तार को LIC में नोकरी करता हूँ फिक्र की रफ्तार को उसने यू धीमा कर दिया आयाज भाई फिक्र की रफ्तार को उसने यू धीमा कर दिया ओ क्या गजब एजएंट थी शादी का बीमा कर दिया वो बीवियां दोनों वलीमे को मरी थी इसलिए तीसरी शादी से पहले ही वलीमा कर दिया तीसरी शादी से पहले ही वलीमा कर दिया चार मिस्रे और हाजिर करता हूँ गुजरती है वो गाड़ी से कभी पेदल नहीं मिलती गुजरती है वो गाड़ी से कभी पेदल नहीं मिलती खुशी को थाम लो जाए तो फिर से कल नहीं मिलती उसे तो रोज मिल जाते हैं मेले में नए आशिक हमें तो भीड में खोई हुई चपल नहीं मिलती हमें तो भीड में खोई हुई चपल नहीं मिलती तजमीन समात कर ले अर्च करता हूँ कि फासला थोड़ा बहुत मन्जूर होना चाहिए रात इंदोरी के मिस्तरे पे फासला थोड़ा बहुत मन्जूर होना चाहिए अपना घर ससुराल से कुछ दूर होना चाहिए और माधूरी या सानिया सी हूर मिल जाए तो फिर जंग हो या इश्क हो भरपूर होना चाहिए क्या बात है वाव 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 चार मिस्तरे और समात करें तजमीन के अर्श करता हूं कि तेरा आशिक जो है पगला नहीं है उसे दिखता है वो अंधा नहीं है क्या बात है तेरा आशिक जो है पगला नहीं है उसे दिखता है वो अंधा नहीं है और बिना मेकब तेरा दीदार होना ये आँखों के लिए अच्छा नहीं है क्या बात है बिना मेकब तेरा दीदार होना ये आँखों के लिए अच्छा नहीं है एक मतला और दो शेर समात कर ले मतला वराए मतला अर्श करता हूं कि बादशा तो अपनी बेगम को तरस्ता रह गया उसके घाथों में तुरुप का एक एका रह गया उसके घाथों में तुरुप का एक एका रह गया और इस कदर बठरा गया था मुर्गियों के इश्क में रात भर मुर्गा पकाया फिर भी कच्छा रह गया रात भर मुर्गा पकाया फिर भी कच्छा रह गया और एक शेर यूँ है के चोरी चोरी मिल तो सकते थे अकेले में गले तू गले पढ़ जाएगी दिल में ये धड़का रह गया हजल का मतला यूँ है कि अगर रिश्वत नहीं दूँगा तो अफसर जान ले लेगा अगर रिश्वत नहीं दूँगा तो अफसर जान ले लेगा जो दे दी तो मेरे घर का मिनिश्टर जान ले लेगा और फसी है इस तरहा से जिन्दगी जालिम के कबजे में बसंती गर नहीं नाची तो गबर जान ले लेगा और मेरी शादी हुई जिससे वही मेरा मुकदर है और मुकदर तो मुकदर है मुकदर जान ले लेगा किसी की चीज़ पर क्यों आप अपना हग जताते हो अगर छेड़ों के जोधा को तो अकबर जान ले लेगा और यह गजल का शेड़ों के जोधा को तो अकबर जान ले लेगा है बाहर गम जमाने का यहां सीने में दर्दे दिल यह बाहर गम जमाने का वो यहां सीने में दर्दे दिल वो बाहर जान ले लेगा यह अंदर जान ले लेगा और मकते का शेर बतोरे खास आप सभी के हवाले से एक माइना शक्सियत को आप पहुँच जाएंगे माह तक अर्श करता हूँ बसंती गर नहीं नाची तो गबर जान ले लेगा करो तारी बीवी की मगर खोकर यह मत भूलो करो बुराई माँ की मत करना मुनवर जान ले लेगा करो करो तारी बीवी की मगर खोकर यहा मत भूलो बुराई मां की मत करना मुनवर जान दे लेगा और इनोंने खली तमीद बांद रहे थे जब बात की थी समात कर लें कि मतला यूँ है कि ना हिंदू लगे है तंस देखें साब ना हिंदू लगे है ना मुसल्मान लगे है ना हिंदू से तूटा हुआ इंसान लगे है महंगाई से तूटा हुआ इंसान लगे है और ये शेर में आपके हवाले से अपने आपको नजर करता हूँ कि खाखा के खली जैसा बदन हो गया इसका खाखा के खली जैसा बदन हो गया इसका शाइर तो है लेकिन ये पहलवान लगे है शाइर तो है लेकिन ये पहलवान लगे है शुक्रिया ज़रात कि बीवी फरार हो गई खिलकी से कूद कर मैं दोस्तों को शेर सुनाने में रह गया